Friends, welcome to my channel. और मैंने रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि घर पर घी कैसे बनाएं। तो कुछ लोगों के comments आए थे कि उनके दूध पर मलाई ही नहीं आती तो घी कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप दूध को गर्म करें और उसको कैसे रखें कि उस पर अच्छी सी मलाई आए, क्योंकि घी बनाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अच्छी मलाई निकलना। और जितनी मोटी आपकी मलाई होगी उतना ही ज़्यादा क्वांटिटी में आपका घी बनेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और ध्यान से देखिए ताकि कोई भी टिप आप मिस ना करें। तो ये मेरे घर में वन एंड हाफ लीटर दूध आता है रोज़, और ये भैंस का दूध है। और अच्छी मलाई निकलने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अच्छी क्वालिटी का प्योर दूध होना। अगर आपका दूध अच्छा है तो आपकी मलाई ज़रूर अच्छी निकलेगी। अब आप दूध की क्वालिटी को कैसे चेक कर सकते हैं उसमें ज़्यादा पानी तो नहीं है। इसके लिए आप थोड़ा सा दूध लेकर, एक बूंद दूध लेकर के हाथ की बैक साइड में रखिए और देखिए, अगर दूध की एक हल्की सी लाइन बनती हुई आपको दिखाई दे रही है वाइट कलर की, इसका मतलब आपका दूध अच्छा है। लेकिन अगर तुरंत दूध लुढ़क जाता है, उसमें कोई पीछे लाइन भी नहीं बनती, इसका मतलब आपके दूध में बहुत ज़्यादा पानी मिला हुआ है। तो इस तरह से आप दूध की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। और अब हम दूध को उबलने रखेंगे। तो जो बर्तन आप ले रहे हैं दूध उबालने के लिए वह साफ़ सुथरा होना चाहिए और उसका तला जो है थोड़ा सा भारी होना चाहिए, मतलब बेस थोड़ा सा हैवी होना चाहिए। इसको हल्का सा हम गीला कर लेंगे अंदर से थोड़ा सा पानी डाल करके। इससे क्या होता है, आपका दूध तले पे चिपकता नहीं है, जलता भी नहीं है। तो बस अब हम दूध को छान के उबलने रख देंगे। दूध को हमेशा छान के उबालना चाहिए। कई बार हम सोचते हैं कि दूध में कुछ भी नहीं निकलता तो हम उसको ऐसे ही उबलने रख देते हैं, लेकिन उसमें छोटे छोटे गाय या भैंस के बाल निकल सकते हैं, इसलिए हमेशा छान कर ही दूध को उबालें। अब इस दूध में मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ क्योंकि मेरे घर में बच्चे हैं। आप प्रेफर नहीं करते हैं तो ना डालें। फ़िलहाल इस दूध में से भी मैं आपको बहुत अच्छी सी मलाई निकाल के दिखाऊंगी। तो अब इस दूध को हम गर्म करने रख रहे हैं और शुरू में हम गैस की फ्लेम को तेज़ रखेंगे। तो बस अब आपको दूध को उबलने देना है। अगर आप दूध को फुल फ्लेम पर उबाल रहे हैं तो आप वहीं पर खड़े रहिए और अगर आप कुछ काम भी कर रहे हैं साथ साथ तो आपकी नज़र दूध पर ही होनी चाहिए। दूध को इस तरह से पूरा ढककर ना उबालें। कई बार हम सोचते हैं कि इससे गैस सेव होगी, गैस तो सेव हो जाती है लेकिन कई बार दूध हमारा बहुत जल्दी निकल जाता है। तो अगर आप ढककर उबाल रहे हैं तो प्लेट में हल्का सा गैप रखिए जिससे कि दूध अगर ऊपर आए उबल करके तो आपको तुरंत पता लग जाए और आप गैस की फ्लेम को कम कर दें। अब आपने कुछ वीडियोस में देखा होगा कि कुछ लोग बोलते हैं कि साइड में दूध के किनारे पर यहाँ पे ब्रश से हल्का सा घी लगा देने से दूध जो है उबल के बाहर नहीं गिरता है। तो फ्रेंड्स, ऐसा करने से भी दूध उबल के बाहर गिर जाता है, ये बात बिल्कुल गलत है। दूध को उबलने के लिए आप चाहें तो जाली से ढक सकते हैं या फिर प्लेट से हल्का सा ढक के उबाल सकते हैं। और जब आप देखेंगे कि दूध हल्का सा ऊपर आने लगा है तो गैस की फ्लेम को हमेशा कम कर दीजिए। आपको दूध को ओवर बॉयल नहीं करना है, मतलब बार बार ऊपर आ रहा है दूध फिर नीचे जा रहा है, इस तरह से आपको दूध को नहीं उबालना है। तो देखिए गैस दूध ऊपर आ रहा है और हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर दिया। और इसी तरह मिनिमम फ्लेम पर आपको दूध को कम से कम पाँच मिनट तक गर्म होने देना है। और जब आपको लगे कि पाँच मिनट हो गए हैं तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए।
अब हमें दूध को ढकना है, या तो आप जाली से ढक दें। इस तरह से ढकना है कि दूध की स्टीम जो है वो निकलती रहे, क्योंकि दूध की अगर अब स्टीम उसमें ही रह जाएगी तो आपके दूध पे अच्छी मलाई नहीं पड़ेगी। तो मैं तो इसको इस तरह से ढकती हूँ, एक चिमटा रख देते हैं और ऊपर से एक प्लेट रख देते हैं, इससे स्टीम भी निकलती रहती है और हमारा दूध बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है। तो बस ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको दूध को कम्प्लीटली इस तरह से नहीं ढकना है। तो बस अब हम दूध को ठंडा होने देंगे जब तक कि ये रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए। दूध को आप साइड में रख दीजिए, इसको बार बार डिस्टर्ब नहीं करना है, इससे हमारी मलाई टूट जाती है और एक अच्छी सी मोटी मलाई नहीं पड़ती है। तो देखिए अब दूध बिल्कुल ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं, और इस पर हल्की सी मलाई की लेयर आ भी गई है। लेकिन अब हम इसको उठा के फ्रिज में रखेंगे और कम्प्लीटली कूल होने के बाद हम इसको फ्रिज में रख देंगे। और फ्रिज में रखते वक्त भी आपको इसको बहुत ज़्यादा हिलाना डुलाना नहीं है। तो मैंने इसको फ्रिज में रख दिया है और इसको जाली से ढक देंगे हम। प्लेट से अभी भी नहीं ढकना है हमको, इसको सिर्फ जाली से ही ढकना है और लगभग पाँच से छः घंटे तक आपको इसको फ्रिज में रखना है। मतलब जितनी देर ज़्यादा तक ये ठंडा होगा उतनी ज़्यादा अच्छी से इसमें मलाई आएगी। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ, लगभग छः घंटे बाद मैं आपको दिखा रही हूँ दूध की मलाई निकाल करके। दूध मैंने निकाल लिया है फ्रिज में से और मैं आपको इसको मलाई निकाल के दिखाऊंगी। तो देखिए एकदम अच्छी सी मलाई आ गई है, आप देख सकते हैं हाथ पे बिल्कुल भी दूध टच नहीं हो रहा है, मैं आपको दिखा रही हूँ। और अब इस तरह का कोई शार्प चाकू लेना है आपको, चाकू आपका बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। और इसको हम किनारे से इस तरह से मलाई पहले निकाल लें, क्योंकि मलाई दूध से चिपकी रहती है, आप ऐसे ही निकालेंगे तो आपकी मलाई टूटेगी। अब हमें इसको निकालना है हाथ से। आप अगर आप निकाल रहे हैं तो आपके हाथ बिल्कुल साफ़ होने चाहिए। देखिए मैंने हाथों को धो लिया है और इस तरह से हम इसकी मलाई को उठा लेंगे और जल्दी से निकाल के उसको किसी डोंगे में रख दीजिए। तो देखिए ये मैंने निकाल ली है मलाई और ये डेढ़ लीटर दूध की मलाई है जो कि मैंने आपको शुरू में दिखाया था। तो ये दूध बस हमारी मलाई निकाल ली, ये फैट फ्री हो गया है और डेढ़ लीटर दूध पे इतनी ही मलाई आती है। मैंने आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली आपके सामने निकाल के दिखाया है। ऐसा नहीं कि मैंने आपको शुरू में डेढ़ लीटर दूध दिखाया और मलाई मैं आपको पाँच लीटर के निकाल के दिखा रही हूँ। और इसी तरह स्टोर करते रहने से लगभग आठ से दस दिन में मेरा ये डोंगा भर जाता है और इससे आधा किलो घी मेरा आराम से बन जाता है। तो इस दूध में से हमने मलाई निकाल दी है, इसमें कैल्शियम और बाकी मिनरल्स पर्याप्त मात्रा में है, बस इसमें फ़ैट नहीं है, तो ये दूध पीने के लिए भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप दूध से अच्छी मलाई प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। Thank you.